Hello guys, welcome back to my channel. So guys, today our topic is past perfect tense. So previous video में हमने past continuous tense पढ़ा था, जो progressive tense होता है. अभी हम पढ़ रहे हैं past perfect tense. और past perfect जो tense है, perfect का past perfect, आपने present perfect में भी पढ़ा था, जो काम हो चुका है, जो अभी अभी हुआ है. लेकिन past perfect है, जो हो चुका था, उस टाइब भी वो काम हुआ था, हम उसकी बात करेंगे past perfect में. और past perfect हम उन sentences की बात करते हैं, जिनमें जो काम हो, इनमें conditions आती हैं, जैसे एक काम हुआ है, इसमें हम simple past और past perfect, दोनों को conditions को मिलाके हम एक sentence बनाते हैं, ठीक है? जैसे मैं बोलू कि मैं station पर पहुंची, जब मैं station पर पहुंची, तो गाड़ी जा चुकी थी, train जो है वो जा चुकी थी, ठीक है, जब मैं station पर पहुंची, तो train जा चुकी थी, तो this is the condition ना, जब मैं पहुंची, तो तब क्या train कब जा चुकी थी? when I arrived at station जब में station पर पुंची तब ही train जा चुकी थी तो जा चुकी थी चुके थे चुके चुकी थी यह जो इस तरह से जो words end में आएंगे उसमें हम past perfect tenses में include करेंगे ओके और अब उसके बाद हमारा रहता है कि past perfect tense में कुछ rule होगा जिसके according sentences बन आएंगे sentence formation होगी और एक बात याद रखना past perfect में maximum से maximum time मतलब हाद time ही आपकी एक condition रहती है कि ऐसा हुआ था तो ये काम था मतलब जैसे आप मैंने बुला कि मैं उसने अभी ही room को छोड़ा जब मैं पहुंची he just left the room when I reached here, जब मैं वहाँ पहुंचा तो उसने room को उसी time छोड़ा था ठीक है, तो that is the condition, condition होगी एक में देखो when I reached जब मैं पहुंची, that is the simple past और दूसरे में मैं बोल रही हूँ has left, तो वो जा चुके थे तो वो क्या है वो आपका past perfect तो this is the condition ना, तो condition match, जब condition दी जाती है और तभी हम past perfect tense को use करते हैं, जो काम हो चुका था, अभी हुआ नहीं है आपका present perfect में होता है जो अभी recently finished हुआ है लेकिन आपका past perfect में आता है जो काम पीछे कहीं हो चुका है past में हुआ है, ठीक है अब इसका कुछ rule होगा subject plus verb की no had helping verb plus verb की third form plus object अब देखिए past perfect tense का rule क्या है subject had verb की third form and object ये same present perfect की तरह है सिर्फ present perfect में यहाँ है जोर have आता है लेकिन यहाँ सिर्फ had ही आता है क्योंकि यहाँ had ही सभी subject के साथ आएगा singular के साथ भी plural के साथ भी और आपका singular किसी name के साथ भी ठीक है जैसे मैं बोलूँगी I had done this work मैं ये काम कर चुकी थी ठीक है when he came at my home at that time I had finished my work मैं अपना काम खतम कर चुकी थी या अपना दीनर खतम कर चुकी थी आप कोई भी condition रख सकते है according to your choice तो ये आपका क्या है rule है जिसके according आप sentence formation करेंगी past perfect tense में ओके जैसे मैं एक वो बना रही हूं अपना करेंगी the train had left when I arrived at station I arrived, follow, I reached, follow as your choice ओके वो कहार है train had left train जो है वो जा चुकी थी कब जा चुकी थी जब मैं station पर पहुंचा तो that is the condition आपकी train कब लफट हो चुकी थी कब जा चुकी थी जब आप station पर पहुंचे तो this is the past perfect tense यह आपका past perfect tense हो हुआ और इसी में देखो आपकी सतरह से आपको पता है कि यह आपका पहला sentence बन रहा है the train had left train जा चुकी थी लेकिन कब जा चुकी थी when I arrived at station जब मैं station पर पहुंचा तो यह आपका past perfect tense है और इसमें आपकी इस तरह से condition मैच की जाती है जब मैच की जाती है अपना काम जो था वो खतम कर चुके थे when I came, जब मैं आई तो मेरे फादर जो थे उन्होंने अपना काम खतम कर लिया था, कर चुके थे वो अपना काम खतम जब मैं पहुंची जब मैं आई, ठीक है? तो that is also the past perfect tense अब इसके बाद हमें interrogative भी बनाना होगा कि interrogative किस तरीके से बनता है जैसे had को हम बहार लगा लेंगे had had the train left had the train left क्या train जा जुकी है फिर इसमें condition क्या करोगे had the train, जब मैं पहुंची क्या train जा चुकी है हम ऐसा तो नहीं बोलेंगे had the train left, क्या train जा चुकी है फिर वो ये बात बोलेगा the train had left when I arrived at station किसी को बता रहोगा कि जब भी मैं पहुंचा था station पे तभी ही train जा चुकी थी तो अब इसका question क्या बनेगा had the train left, क्या train जा चुकी थी had my father finished his work क्या मेरी जो father थे उनका जो work था वो उन्होंने finish कर दिया तो that is also the interrogative one interrogative past perfect का interrogative tense इस तरीक से बनता है अब ही हम आगे हम इसका क्या बनाएंगे आपने interrogative देख लिया आप negative बनाएंगे आप curry, क्या से लियार इसका अब जसुर अब ट्रेंगे क्यार, क्या क्या से लिए ज। रियारे क्यात आप ट्रेंगे When I arrived at station, train नहीं जा चुकी थी, train जो है वो नहीं गेई थी जब मैं station पे पहुंचा था, तो this is also the second negative sentence और interrogative negative क्या बनेगा? Had the train left, बाकि सेम रहेगा? Had the train not left? Because आप interrogative negative बना रहे हैं, और end में फिर interrogation sign आएगा? तो this is also the interrogative negative sentence of the past perfect tense. तो these are the four subtypes of the past perfect tense. आपको सबसे पहले इसका rule याद होना चाहिए, subject had verb की third form and object. Then the train, यह जो आपकी एक बात याद रखना है, past perfect tense में आपकी conditions apply होती है, कि जो काम तब हो रहाता तो आप ऐसा कर रहे थे, जब आप पहुंचे तो वो जा चुके थे. तो these type of sentences will come under the past perfect tense. मतलब condition sentences जो होंगे, वो आपके यहाँ पे आएंगे. Before आ सकता है, after आ सकता है, already आ सकता है. इस तरहां के words आप इसमें use करेंगे. Then यह आपका simple positive sentence हो जाता है. This one is your negative and this one is your interrogative negative sentence. So I hope you all understand all the important things under the present perfect tense. So this one is the rule, you have to learn the rule. What is the how to sentence formation in this sentence. So यह आपको properly यादर होना चाहिए past perfect tense में कैसे होता है. Next video में हम past perfect continuous tense को revise करेंगे. So I hope you all understand about the past perfect tense. So revise कीजिए पिछे वाले sentences को भी ताकि आप अच्छे से उनको frame कर पाएं और अपनी daily life में sentences को use कर पाएं. Thank you for watching my video. Okay friends, thanks for watching my video. If you like my video, then please like, share and subscribe my channel. Thank you.